आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, a simple pendulum is hung in a stationary lift and its time period is T. ठीक है, तो बेसिकली मेरे पास अभी तक क्या है, एक लिफ्ट है जिसमें एक स्प्रिंग, एक जो है पेंडुलम लटका हुआ है और इसका जो टाइम पीरियड है अभी वो कितना है, कैपिटल टी के बराबर, और वो कितना होता है टू पाई अंडर रूट, मतलब two pi under root L by G, ये होता है time period. What will be the effect on the time period T if the lift comes down with uniform acceleration A? अगर ये लिफ्ट एक्सेलरेट कर रही होगी नीचे की डायरेक्शन में यूनिफॉर्मली, तो इसके टाइम पीरियड पे कोई चेंज आएगा या नहीं, पहले तो ये सोचो। बिल्कुल आएगा। टाइम पीरियड जो है ये इन्वर्सली डिपेंड कर रहा है under root of G effective पे। ठीक है, यहाँ जी जो है एक्चुअली जी इफेक्टिव होता है कि बेसिकली इसका फ्रेम अगर एक्सेलरेट कर रहा होगा ऊपर या नीचे, तो हम यहाँ पे नॉर्मली सिर्फ स्मॉल जी नहीं लिख देते जो कि 9.8 होता है, हम यहाँ पे जी की जगह G plus A, G minus A वगैरह लिखते हैं। ठीक है, क्योंकि अगर इस चीज़ के पास खुद एक एक्सेलरेशन है आगे पीछे जाने की, तो वो नेट ग्रेविटी के इफेक्ट को कट भी कर रहा हो सकता है या मतलब बेसिकली इंक्रीज भी कर रहा हो सकता है। अब सिंस कोई जो हमारा, अ, लिफ्ट है वो नीचे की तरफ जा रहा है, तो जी इफेक्टिव जो है हम पढ़ चुके हैं फोर्सेस के चैप्टर्स में कि ये हो जाता है जी माइनस ए के बराबर। तो अगर मैं इसको यहाँ डाल दूँ तो उस हिसाब से देखो जी इफेक्टिव अगर मेरा डिक्रीज करेगा, जी माइनस ए मतलब अब मेरा जी इफेक्टिव कम हो रहा है, तो टाइम पीरियड जो है ये क्या होगा, जी इफेक्टिव कम किया तो टाइम पीरियड जो है इंक्रीज कर जाएगा। ओके, अगर इतनी बात क्लियर हो गई है तो अब क्लियर देख सकते हो कि जो नया टी डैश होगा बेसिकली वो होगा two pi under root L upon G minus A, और सिंस जी माइनस ए जो है जी से कम है, यानी कि जी इफेक्टिव वाला पार्ट डिनोमिनेटर बेसिकली मेरा कम हुआ, तो न्यूमरेटर इंक्रीज कर जाएगा। तो मैं लिख सकता हूँ टाइम पीरियड डिक्रीजेस। ठीक है, जो टाइम पीरियड पहले टी था अब टी से कम हो जाएगा, सॉरी ज़्यादा हो जाएगा, इंक्रीजेस क्या लिख रहा हूँ, माय बैड। तो टी डैश जो है ये ग्रेटर देन टी होने वाला है इस केस में। आई होप ये क्वेश्चन अब सबको समझ में भी आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।